कल सत्ता की रैली थी और आज वोटर और जनता की रैली थी। ये सब वॉशिंग मशीन में धुलने के लिए गए हैं। इनके जाने से कोई प्रभाव नहीं होगा। बीएसपी जो है वो बीजेपी की बी टीम है।
आज saharanpur में कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी ने गठबंधन प्रत्याशी इमरान मसूद के लिए रोड शो किया है। रोड शो में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए थे और हम बात करेंगे रोड शो कामयाब रहा या इसका कैसा असर होगा। हमारे साथ हैं समाजवादी पार्टी के पार्षद और महानगर प्रभारी Tinku Arora जी, जो पंजाबी सिख समुदाय से आते हैं। जी, आपका welcome है।
जी धन्यवाद। मशकूर भाई, आज की रैली आपने देखी होगी और कल की भी देखी थी।
जी।
कल सत्ता की रैली थी और आज वोटर और जनता की रैली थी। देख लीजिए किस तरीके से भीड़ थी, पैर रखने की भी जगह नहीं थी। इतनी गर्मी में भी वोटर जनता सब वहां पर मौजूद थी और आज की रैली बहुत कामयाब रही।
समाजवादी पार्टी और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, तो आपकी पार्टी के यहाँ पर जो लोग हैं वो कितना प्रयास कर रहे हैं? आपके जो विधायक हैं देहात विधानसभा के, वो नजर नहीं आ रहे?
उनके साथ अभी पीछे कुछ घटना भी हो गई थी और अभी वो कुछ प्रोग्रामों में शिरकत भी कर रही है। उनकी बड़ी भाभी का देहांत हो गया था, इस वजह से उन्हें वहां रहना पड़ा। और किसी भी तरीके से कोई भी समाजवादी ऐसा नहीं है, सब समाजवादी ईमानदारी से पूरी तरह से गठबंधन धर्म निभा रहे हैं। आज की रैली में भी 60-70% समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता शामिल हुए और सबने रैली को पूरी तरह से गोल कोठी से चलकर कुतुब शेर थाने तक आए और सबने कामयाब बनाई।
पहले समाजवादी पार्टी के संजय गर्ग, फिर रविंद्र मोलू बसपा के, और अब डॉक्टर धर्म सिंह सैनी ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। इसका क्या असर रहेगा चुनाव?
कोई असर नहीं रहेगा। धर्म सिंह सैनी जी ने तो खुला चैलेंज किया था योगी जी को, जब वो सरसावा से चुनाव लड़े थे 2022 में, उन्होंने कहा था यहाँ से चाहे योगी जी को चुनाव लड़वा लो, आज फिर उसे ले लिया और रविंदर मोल्लू जी को ले लिया, संजय गर्ग को ले लिया। ये सब वॉशिंग मशीन में धुलने के लिए गए हैं। इनके जाने से कोई प्रभाव नहीं होगा। वोट जनता ने देना है और जनता इंडिया गठबंधन को वोट देने जा रही है।
आप कह रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ेगा। संजय गर्ग जी वैश्य समाज के हैं, तीन बार के विधायक हैं, क्यों नहीं फर्क पड़ेगा?
संजय गर्ग जी को जिन्होंने विधायक बनाया, संजय गर्ग जी ने उन डेढ़ से दो लाख लोगों के साथ धोखा किया। और अगर संजय गर्ग जी के पास वैश्य समाज का वोट होता तो संजय गर्ग जी आज विधायक होते। वैश्य समाज का वोट परंपरागत वोट भारतीय जनता पार्टी का है और पार्टी का कोर वोटर है वो। संजय गर्ग जी का कोई वोट बैंक नहीं है। संजय गर्ग जी ने तो अपने आप को जाकर पार्टी में धकेला है। संजय गर्ग जी अभी हाल फिलहाल में वैश्य समाज के कार्यक्रम में उन्हें इनविटेशन नहीं दिया, इतना बड़े स्तर का कार्यक्रम हुआ तो वो वोट क्या ट्रांसफर करवा देंगे?
आप कह रहे हैं गठबंधन जीतेगा और बहुजन समाज पार्टी के माजिद लड़ रहे हैं, मुस्लिम है, उनके साथ बड़ी संख्या में मुसलमानों का जुड़ाव बताया जा रहा है।
बिल्कुल नहीं। मुस्लिम वोटर समझ चुका है कि जैसे राज्यसभा और एमएलसी के चुनाव में बहन जी का एक ही विधायक था, उसने राज्यसभा के मेंबर को और एमएलसी के मेंबर को बीजेपी के सदस्यों को वोट देने का काम किया। तो बीजेपी जो, बीएसपी जो है वो बीजेपी की बी टीम है, इसलिए माजिद को बिल्कुल वोट नहीं मिलने वाला है। माजिद जिनके सिर पे आधार बनाकर चुनाव लड़ रहे थे, कल वही भाजपा में रविंदर मोल्लू शामिल हो गया है।
समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है, आज पहली बार अखिलेश और राहुल गांधी एक साथ आए हैं। पूरे इस जो पहले फेज का चुन, चुन, चुनाव है उसमें नजर नहीं आया गठबंधन कहीं भी एक साथ।
नहीं, जहां पर जरूरत महसूस दी अखिलेश जी की वहां अखिलेश जी के, जहां राहुल जी की जरूरत हुई वहां राहुल जी के, दोनों में बहुत अच्छा समन्वय बना हुआ है। पूरे भारत में इंडिया गठबंधन बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ रहा है।
तो आप पूरी तरह पॉजिटिव हैं?
बिल्कुल, saharanpur की सीट बहुत कंफर्टेबल है, कैराना की सीट बहुत कंफर्टेबल है, बहुत अच्छी मेजोरिटी से हम चुनाव जीतेंगे।
तो ये थे समाजवादी पार्टी के Tinku Arora जी, ये कह रहे हैं कि हमारी पार्टी और कांग्रेस मिलकर इस बार भाजपा को हराने का काम करेगी। Shreshth UP के लिए saharanpur से सैयद मशकूर।
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए Shreshth UP को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth UP.